नमस्कार, Futures Express में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सुमित और गुरुवार का दिन यानी वीकली एक्सपायरी का दिन, भारतीय बाजार स्लाइटली अभी तो प्रेशर में कामकाज कर रहे हैं, लेकिन स्लाइटली कुछ कम बैक market ने दिखाने की कोशिश जरूर शुरू की है। अभी करीब करीब बाईस हज़ार एक सौ छत्तीस के लोज हैं, तीस अंक वहां से हल्का सा ऊपर आया बाजार, लेकिन फिर भी एक अच्छी खासी बिकवाली markets में आज देखने को मिल रही है। आधा परसेंट के आसपास का ड्रॉप निफ्टी में है। निफ्टी बैंक भी स्लाइटली सैंतालीस सात सौ के लोज थे, वहां से सौ एक सौ बीस अंक ऊपर जरूर आया, लेकिन दो सौ अंक नीचे है। मिड कैप इंडेक्स उनचास हज़ार छह सौ ग्यारह के लोज और करीब उनचास हज़ार आठ सौ अट्ठाईस, तो करीब दो सौ सवा दो सौ अंकों का कम बैक वहां से है। और स्मॉल कैप इंडेक्स भी सोलह हज़ार दो सौ अड़तीस के लोज थे और करीब सोलह हज़ार तीन सौ पे कामकाज कर रहा, सत्तर अस्सी अंकों के आसपास का कम बैक वहां पर भी है, लेकिन अभी भी market में प्रेशर जो है वो प्रिवेल कर रहा है। छह सौ सत्रह शेयर बढ़ने वाले हैं और करीब करीब सोलह सौ अड़तालीस शेयरों में गिरावट है। एडवांस डिक्लाइन के नंबर्स में डिक्लाइंस थोड़े से कम जरूर हुए, लेकिन फिर भी अभी भी markets के अंदर डिक्लाइंस हर एक शेयर तेजी के सामने करीब करीब तीन चार शेयर ऐसे हैं जो कि बिकवाली में कामकाज कर रहे हैं। सपोर्ट आज इन्फोसिस की तरफ से आ रहा है, एम एंड एम दे रहा है सपोर्ट आज दस अंकों के आसपास। टाटा मोटर्स नंबर से पहले दस अंकों का कंट्रीब्यूशन, हीरो मोटोकॉर्प करीब करीब छह अंकों का कंट्रीब्यूशन नंबर्स के बाद, एल एंड टी नंबर्स के बाद सैंतालीस अंकों का नेगेटिव कंट्रीब्यूशन यहां से आ रहा है, रिलायंस पच्चीस अंकों का negative contribution, H D F C bank करीब बीस अंकों का नेगेटिव कंट्रीब्यूशन और आई सी आई सी आई बैंक में पंद्रह साढ़े पंद्रह अंकों का नेगेटिव कंट्रीब्यूशन देखने को मिल रहा है। इसके अलावा अब सेक्टर वाइज देखेंगे तो आज पी एस यू बैंक थोड़ा सा पार्टिसिपेट कर रहा है लगातार कंसेक्यूटिव सेकंड डे, और I T से स्लाइटली market सपोर्ट ले रहा है, लेकिन ऑटो आज बढ़िया सपोर्ट दे रहा है, चाहे हीरो मोटोकॉर्प हो, टाटा मोटर्स हो, एम एंड एम हो, सबकी तरफ से सपोर्ट आता हुआ दिखाई पड़ रहा है। प्रेशर में आज सी पी एस ई इंडेक्स है करीब सवा फीसदी नीचे, फाइनेंशियल इंडेक्सेस करीब तीन चौथाई फीसदी नीचे, निफ्टी बैंक आधा परसेंट नीचे, मेटल एक परसेंट नीचे, F M C जी प्रॉफिट टेकिंग डेढ़ परसेंट नीचे, फार्मा एक परसेंट नीचे, realty, capital goods capital goods space खासतौर से दो परसेंट नीचे एल एंड टी के नंबर्स की वजह से, और ऑयल एंड गैस रिलायंस की वजह से करीब करीब दो परसेंट नीचे कामकाज करता आपको दिखाई पड़ेगा। प्रशांत सावंत सर हमारे साथ मौजूद रहेंगे, जिनसे आज हम बातचीत करेंगे markets को लेकर भी, प्रशांत जी से बातचीत करेंगे इंडिविजुअल stocks को लेकर भी, और एक सस्ता ऑप्शन प्रशांत जी से हम आइडेंटिफाई करवाएंगे। लेकिन उससे पहले कुछ ऑप्शंस के नंबर बाईस हज़ार दो सौ, बाईस हज़ार दो सौ पचास, बाईस हज़ार तीन सौ, बाईस हज़ार तीन सौ इंडेक्स दो दिन से इसको होल्ड करने की कोशिश कर रहा है। आज अभी तो इसके हम नीचे कामकाज कर रहे हैं, let's see कहाँ तक पहुंचते हैं हम। बाईस एक सौ पचास, बाईस हज़ार, मतलब बाईस तीन सौ निकलने के बाद बाईस एक सौ पचास और फिर बाईस हज़ार, ये दो जोन्स बचते हैं। तो बाईस हज़ार के एक सौ पचास जोन्स में पुट राइटर्स हैं और बाईस हज़ार के जोन्स में पुट राइटिंग हो रही है। बाकी अभी प्रशांत सर से हमसे बातचीत करेंगे ही। इसके अलावा निफ्टी बैंक लेकर आइए सैंतालीस आठ सौ, सैंतालीस अड़तालीस हज़ार जोन और अड़तालीस हज़ार दो सौ के आसपास कॉल राइटर्स हैं, लेकिन नीचे सैंतालीस सात सौ, सैंतालीस छः सौ, सैंतालीस पाँच सौ के आसपास थोड़ी बहुत पुट राइटिंग है। हीट मैप बियरिश साइड पर आपको संकेत दे रहा है, अट्ठारह लॉन्ग है, सत्ताईस शॉर्ट कवरिंग है, करीब करीब तिरपन शॉर्ट हैं और बयालीस शेयरों में अनवाइंडिंग है। कहाँ लॉन्ग कहाँ शॉर्ट कवरिंग वो भी देख लीजिए।
आज ऑटो की तरफ से कुछ हद तक सपोर्ट है तो हीरो मोटोकॉर्प करीब पाँच परसेंट की तेजी, बंधन बैंक साढ़े तीन परसेंट ऊपर, नंबर्स के बाद टी वी एस मोटर्स तीन परसेंट ऊपर, टाटा मोटर्स ढाई परसेंट ऊपर नंबर से पहले, एम एंड एम दो परसेंट ऊपर, बैंक ऑफ बड़ौदा नंबर से पहले शॉर्ट कवरिंग एक डेढ़ फीसदी ऊपर, सन टीवी डेढ़ परसेंट ऊपर, पिडिलाइट डेढ़ परसेंट ऊपर कल की बिकवाली के बाद, पी एन बी एक परसेंट ऊपर और इन्फोसिस एक परसेंट ऊपर। प्रेशर कहाँ से आ रहा है एक बार वो भी देख लीजिए। प्रेशर से आ रहा है आज मन्नापुरम फाइनेंस साढ़े पाँच परसेंट नीचे, एल एन टी पाँच परसेंट नंबर्स के बाद नीचे, अतुल साढ़े तीन परसेंट नीचे, मेट्रोपोलिस ढाई परसेंट, डीवी स्लैब ढाई परसेंट, पिरामल नंबर के बाद साढ़े पाँच परसेंट नीचे, आरती इंडस्ट्री साढ़े चार परसेंट नीचे, यूनाइटेड ब्रिवरीज नंबर्स के बाद चार परसेंट के आसपास का फॉल, डॉक्टर लाल पैथलैब और नवीन फ्लोरीन, नवीन कल की तेजी के बाद आज साढ़े तीन परसेंट वापस नीचे कामकाज कर रहा है। इन नंबर्स के साथ बातचीत कर लेते हैं अब हम प्रशांत सर से। प्रशांत सर नमस्कार, आ, स्वागत है कार्यक्रम में। पहले तो ये बताइए कैसी रही छुट्टी आपकी? नॉर्थ ईस्ट बढ़िया लगा देखने में, तो लग रहा था कि आप काफ़ी इंजॉय किया आपने। कैसी रही आपकी छुट्टियाँ और वापस आने के बाद market के लेवल देख के कैसा लग रहा है? क्योंकि जब आप छोड़ के गए थे तब हम तेईस हज़ार की तरफ जा रहे थे, जब आप वापस आए तो हम बाईस हज़ार की तरफ जा रहे हैं। सो, कैसे देख रहे हो markets को?
जी सुमित जी, गुड आफ्टरनून, सभी दर्शकों को नमस्कार। बिल्कुल छुट्टियां बहुत अच्छी रही। एक तो मुंबई की गर्मी से काफी दूर था और वहां पे स्नोफॉल भी मिला, तो एक्सपीरियंस बहुत ही सुंदर रहा। और सिक्किम डेफिनेटली मैं कहना चाहूंगा एक मस्ट विजिट प्लेस होना चाहिए, बहुत ही सुंदर, टोटली नेचुरल और आ, आ, काफी दिनों बाद ऐसा कुछ देखने मिला, तो it was a good break. जहां तक markets की बात है, हम करीबन बाईस आठ सौ के आसपास थे और वहां से फिर अभी ऑलमोस्ट बाईस हजार पचास, बाईस हजार एक सौ जो एक क्रूशियल जोन है वहां पे आ चुके हैं। अगर हम अभी बात करें निफ्टी की, तो मुझे लग रहा है सबसे जो अहम सपोर्ट होगा वो होगा बाईस हजार पचास, ट्वेंटी टू थाउजेंड फिफ्टी। हम उसको एक राउंड नंबर बाईस हजार मान के चलेंगे from a short term basis. और ट्रेंड पर्सपेक्टिव से जो सपोर्ट होगा वो होगा इक्कीस हजार आठ सौ का ओवरऑल एक बड़े पिक्चर के लिए। तो मुझे लग रहा है कि फिलहाल इंडेक्स पे कोई ट्रेड नहीं करना चाहिए, वेट करना चाहिए स्टेबिलिटी के लिए। स्टेबिलिटी कब आएगी? एक दिन के ग्रीन कैंडल को अवॉइड कीजिए। काफी लोग इस ट्रैप में फंस रहे हैं, जब एक थोड़ा भी बाउंस आए शॉर्टर टाइम फ्रेम पे भी आए तो वो बाय करने जा रहे हैं और अटक रहे हैं। मुझे लग रहा है जब सत्रह साढ़े सत्रह की वीक्स हमें नजर आ रही है तब कम से कम दो दिनों तक ग्रीन क्लोज होने दीजिए बैक टू बैक। उसके बाद शायद हो सकता है कि थोड़ा वीक्स भी कूल ऑफ हो जाए और आपको एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिले। डेफिनेटली हम एक बड़े इवेंट में जा रहे हैं, तो वहां तक हम, जहां तक हम मई के लास्ट वीक से एक्सपेक्ट कर सकते हैं वीक्स और बढ़ जाए, बट अभी मुझे लग रहा है जो अगले दस पंद्रह दिन है वहां पे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, तो रडार पे रखना चाहिए। अब मोमेंटम कहाँ आएगा? तो अगर हम निफ्टी की बात करें स्पॉट में हम करीबन अभी ट्रेड कर रहे हैं बाईस हजार एक सौ पचास, बाईस हजार एक सौ पैंसठ। अगर हम बाईस हजार दो सौ पच्चीस, twenty two two twenty five को क्रॉस कर जाए तो मुझे लग रहा है मोमेंटम आएगा। आप साठ सत्तर पॉइंट का रिस्क रख के बाय कर सकते हो और आपका टारगेट वहां से होना चाहिए बाईस हजार चार सौ का, twenty two four hundred. But मैं फिर से एक बार कहना चाहूंगा, level to level one is to two का ट्रेड लेके आप प्लान कीजिए। पोजिशनली कैरी करने का ये market अभी तक तो नहीं है मेरे हिसाब से।
वेट करना चाहिए। इंट्राडे स्पेसिफिक अगर मूव्स मिले तो हर लेवल पे प्रॉफिट बांध के market से बाहर रहना एक बेहतर रणनीति होगी। जहां तक सेक्टर स्पेसिफिक अपॉर्चुनिटी के, वहां पे डेफिनेटली आप काम कर सकते हो, बट क्वांटिटी कम रख के, स्टॉप लॉस छोटा रख के, क्योंकि मुझे ये लग रहा है कि एक बार चार जून को नतीजे आ जाए, उसके पांच छह दिनों बाद कूल ऑफ होके फिर market एक क्लियर डायरेक्शन में काम करेगा, वो अपवर्ड हो या डाउनवर्ड हो, बट एक क्लियर डायरेक्शन में होगा, तो थोड़ा वेट करना चाहिए।
तो प्रशांत सर, एक ऑब्जर्वेशन था कि दो हज़ार उन्नीस चुनाव के बाद दो हज़ार अब ये चुनाव होने जा रहा है दो हज़ार चौबीस में, और जो मेजर ट्रेडर, इन्वेस्टर या ट्रेंड है वो कोविड के बाद बढ़ा है। सो, उस तरह की वॉलेटिलिटी अब तक देखी नहीं किसी ने जिस तरह की वॉलेटिलिटी आमतौर पे market में होती है। सो, क्या ये आम वॉलेटिलिटी ही आप देख रहे हो या ये वॉलेटिलिटी कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी दिख रही है आपको?
जी सुमित जी, अगर जहां तक मुझे याद है दो हज़ार उन्नीस में जब हम आ, आ, इलेक्शन को अप्रोच कर रहे थे, मार्च में एक क्लियर डिफाइनिंग मूव आई थी, अप्रैल और मई थोड़े चौपी थे, तेईस मई या बाईस मई को नतीजे थे, बट मुझे जितना याद है तब इंडिया विक्स जो था वो करीबन बत्तीस, thirty three, thirty four, thirty two के रेंज तक जा चुका था। तो ये मैं इस साल भी एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, बहुत नॉर्मल होता है ये, एक बड़ा इवेंट है पूरे नेशन के लिए, तो वहां पे आप इस तरह का विक्स में मूव एक्सपेक्ट कर सकते हो। बट ओवरऑल मुझे लग रहा है कि अगर आप एक डिसिप्लिन इन्वेस्टर बन के इस आ, हम क्या करते हैं, हम इस वोलेटिलिटी को स्मार्टली आउटप्ले करने की कोशिश करते हैं, बट ये नॉर्मली होता नहीं है।
हम्म
उसके अलावा अगर आप इसमें एक रिस्पेक्ट देके छोटे ट्रेड करें, इंट्राडे ट्रेड करें और ये इवेंट हो जाने के बाद एक क्लियर डायरेक्शनल मूव को अप्रोच करें, तो एक बेहतर रणनीति होती है। बट मुझे लग रहा है हमेशा जो सत्तर अस्सी प्रतिशत लोग हैं वो इस वोलेटिलिटी में कोशिश करते हैं कि उन्हें five x ten x move मिले, बट इसके सामने होता ही है कि sixty seventy percent capital erode होता है।
हम्म हम्म
तो मेरे हिसाब से इस जोन में और इस टोटल एक वोलेटाइल मूव जहां मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि विक्स शायद थर्टी टू थर्टी थ्री तक जाए before the result, just before the result, तो वहां तक मुझे लग रहा है कि एक जिन्हें नॉलेज नहीं है थोड़ा सा वेट करे, market direction definitely post election देगा, वहां पे आपको वन साइड काम करने मिल जाएगा।
हम्म हम्म चलिए, तो market के ऊपर बात करना ज़रूरी था। उसके बाद अब आगे मैं प्रशांत सर से इंडिविजुअल कॉल्स भी लूंगा, लेकिन एक करार अभी अभी आप देख रहे हैं इंडियन होटल्स ने किया है, जहां पर भारतीय उपमहाद्वीप में पोर्टफोलियो के विस्तार को लेकर जी सी जी के हॉस्पिटैलिटी के साथ कंपनी ने करार किया है और उस करार के ऊपर मैनेजमेंट बातचीत कर रही है हर्षदा से। आपको पहले वो सुनवाते हैं।
ऑपरेशन में एक साथ सेवन जो है और प्रॉपर्टीज इसमें C G Group is putting in, उसकी लिस्ट हमने दी है, आपके साथ भी शेयर की है, प्रेस के साथ भी शेयर की है। और सेवन जो है हमारे इंडियन होटल्स की तरफ से आएंगे, जो हम आने वाले महीने दो महीने में आइडेंटिफाई करेंगे और उसमें हम एग्जिस्टिंग होटल भी डालेंगे which fit into the adventure and the ocean kind of tourism और सफारी टूरिज्म पर्सपेक्टिव, पर उसमें हमें कुछ ओनर्स से परमिशन भी चाहिए। तो पच्चीस होटल, पच्चीस सौ कमरे, पच्चीस साल and moving towards the next fifty.
मिस्टर चौधरी, तो क्या डेस्टिनेशंस आप हमें आ, कुछ अंदाज़ा दे पाएंगे? क्योंकि इंडियन ओशन ओशन में अंडमान निकोबार भी आता है, लक्षद्वीप भी आता है, मालदीव्स भी आता है, तो क्या इन तीनों आइलैंड्स पर हम प्रॉपर्टीज और डेवलप होती देखेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो मैं फिर दोबारा एक्नॉलेज करना चाहूँगा कि पच्चीस साल पहले हम लोगों ने जो सपना देखा था कि एक ऐसी कंपनी बनाई जाए जो कंपनी बियॉन्ड सार्क, बियॉन्ड एक ऐसे माहौल में गुजरे जैसे कि साउथ एशिया के अलावा एशियन सब कॉन्टिनेंट में अभी भी काफ़ी ऐसे ऐसे डेस्टिनेशंस हैं जहाँ पर ताज को पहुँचना है, पहुँचाना है। और उसी के तहत हम लोगों ने मालदीव, श्रीलंका में शुरू की और उसके बाद जाके अभी नेपाल में काफ़ी प्रॉपर्टियां शुरू की है। हर टाइप के हर ब्रांड में ले जा रहे हैं। आपका जो सवाल है, हम सबसे पहले तो हम भूटान में जा रहे हैं। भूटान में इसी साल अक्टूबर तक में दो नई property, probably they will be the best if not comparable to anything else that is operating there. And apart from that और भी ऐसे कई डेस्टिनेशंस हैं, कल्चरल साइड में ले लीजिए, सफारी साइड में ले लीजिए, रिजॉर्ट पॉइंट ऑफ व्यू से ले लीजिए, एक्सपीरियंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से ले लीजिए, इस रीजन में लक्षद्वीप और आपने जो का जो जिक्र।
तो आप सुन रहे हैं इंडियन होटल्स की मैनेजमेंट को और सात नए होटल्स को और खोलने की योजना कंपनी की तरफ से है। इसके ऊपर और भी डिटेल में आप चर्चा थोड़ी देर में सुनेंगे भी, लेकिन अभी के लिए इंडियन होटल्स का स्टॉक जो है वो मोर लेस फ्लैट साइड पे ही कामकाज करता हुआ आपको दिखाई पड़ रहा है। आ, प्रशांत सर, अब इंडिविजुअल कॉल्स कहाँ पर आप बेट कर रहे हो, कौन कौन से stocks पे आपने आज के लिए लॉन्ग या शॉर्ट रखे हैं?
तो सुमित जी, काफी दिनों बाद इंफोसिस में एक बेस बनता हुआ नजर आ रहा है। टिपिकली मैंने एक देखा है कि ऑब्जर्वेशन है, कोई रूल नहीं, बट एक ऑब्जर्वेशन ये है कि निफ्टी I T generally Friday को एक अच्छी मूव देता है। तो मैं एक दिन पहले यहाँ पे थोड़ा प्रीएम्प्ट कर रहा हूँ बेस फॉर्मेशन और इन्फी में रिकमेंड करना चाहूंगा। स्टॉप लॉस होगा चौदह सौ पच्चीस, फोर्टीन ट्वेंटी फाइव स्पॉट, target होगा चौदह सौ पिचासी, फोर्टीन एटी फाइव का। और नेक्स्ट पिक होगा ऑटो सेक्टर में टाटा मोटर्स। यहाँ मुझे लग रहा है कि स्टॉक काफी दिनों तक कंसोलिडेशन में रहा है और एक ब्रेकआउट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो एक हज़ार पच्चीस का स्टॉप लॉस एक हज़ार पच्चीस और टारगेट एक हज़ार पैंसठ, one thousand sixty five to one thousand seventy का रख सकते हैं। और नेक्स्ट पिक मेरी होगी L I C housing finance. यहाँ पे एक अच्छे सपोर्ट से कल के सेशन में बाउंस नजर आया, मुझे लग रहा है कि एक पुल बैक कंटिन्यू हो सकता है। तो छह सौ पच्चीस, सिक्स ट्वेंटी फाइव का स्टॉप लॉस रख के छह सौ पैंसठ का टारगेट सिक्स सिक्सटी फाइव।
हम्म L I C housing finance छह सौ पैंसठ के टारगेट्स के लिए आप लॉन्ग साइड पर देखेंगे। छह सौ अड़तीस के जोन्स में भी ये कामकाज करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। इन्फोसिस एक और नाम जो कि प्रशांत ने आपको सुझाया है। वैसे भी अगर I T के लार्ज कैप में जाएंगे तो शायद अब टी सी एस इन्फोसिस के कंपैरिजन में इन्फोसिस ज़्यादा सस्ता है वैल्यूएशन वाइज। चौदह सौ पिचासी के टारगेट्स के लिए आप लॉन्ग जाएंगे, चौदह सौ पच्चीस का stop loss. Tata Motors number से पहले एक हज़ार पैंसठ के टारगेट्स के लिए आप लॉन्ग जाएंगे, एक हज़ार पच्चीस का एक स्टॉप लॉस मेंटेन करेंगे। खबर भी आ गई टाटा मोटर्स में, जहां पे कंपनी आ, ये एस ई वी थाउजेंड जो है वो लॉन्च करेगी। अभी अभी ये न्यूज़ भी आ रहा है, ढाई परसेंट के आसपास की बढ़त टाटा मोटर्स में भी आ, आते हुए दिखाई पड़ रही है। लॉन्च कर दिया है कंपनी ने एस ई वी थाउजेंड, ये कंपनी ने लॉन्च किया है और इस ट्रिगर के बीच में टाटा मोटर्स पे आपको खरीदारी कर चलने की राय भी प्रशांत की तरफ से आते हुए दिखाई पड़ रही है। प्रशांत, ऑटो स्पेस में आपने टाटा मोटर्स का नाम लिया, लेकिन मिस नहीं कर सकते हम हीरो मोटोकॉर्प को, टी वी एस मोटर्स को, बजा एम एंड एम को, इस सबके सब आज पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो यहाँ से कोई और नाम?
तो सुमित जी, इन सब में एक पैटर्न नजर आ रहा है कि डेफिनेटली एक अच्छा मूव आया है, स्ट्रांग मूव है, वॉल्यूम बैक, बट ऊपरी लेवल पे सेलिंग आई है। बट अगर एक नाम सिलेक्ट करना हो तो मेरा मेरे रडार पे टी वी एस मोटर्स होगा। आज का जो हाई बना है करीबन इक्कीस सौ पच्चीस के आसपास, इक्कीस सौ पच्चीस, मैं इसको क्रॉस होने के लिए वेट करूंगा। बट ओवरऑल देखें तो ये एक कंटिन्यूअस पिछले एक से दो महीने से थोड़ा सा नेगेटिव।
जी चलिए, शायद ऑडियो को लेकर कुछ इशू आ रहा है, लेकिन टी वी एस मोटर करीब चार साढ़े चार परसेंट के आसपास की बढ़त यहाँ पर देखने को मिल रही है। आगे प्रशांत से मैं बातचीत जारी रखूंगा, लेकिन हमारे साथ एक और ख़ास मेहमान मौजूद हैं। अब बात करते हैं प्रोटीन ई गवर्नेंस के मैनेजमेंट के साथ। सालाना आधार पर कंपनी के नतीजे थोड़े कमज़ोर ज़रूर दिखेंगे आपको, लेकिन तिमाही आधार पर नंबर्स जो हैं वो बेटर हैं। सालाना आधार पर आय करीब चार परसेंट और मुनाफा चालीस परसेंट घटा है। क्यू फोर के नंबर्स और आउटलुक बातचीत करने के लिए हमारे साथ कंपनी के M D and C E O Suresh Sethi sir मौजूद हैं। आ, सुरेश सर नमस्कार, स्वागत है कार्यक्रम में। आ, ये क्वार्टर के नंबर्स में वाई वाई बेसिस पे भले ही थोड़ा सा डिक्लाइन देखने को मिला, लेकिन क्यू ऑन क्यू बेसिस पे नंबर्स में पिकअप है। और एक जब मैं नंबर्स देख रहा था तो उसमें टैक्सेशन वाले पार्ट के अंदर मुझे लगा था कि ये क्योंकि क्यू फोर है यहाँ तो अच्छे नंबर आने चाहिए थे, जबकि वहाँ पर ड्रॉप था, लेकिन क्यू ऑन क्यू वहाँ पर एक बहुत स्ट्रॉन्ग पिकअप था। सो uh, क्या ये सीजनैलिटी का इम्पैक्ट कह लें थोड़ा सा नंबर्स में, या ओवरऑल सिचुएशंस कैसे हैं अभी नंबर्स के बाद?
पैन टैक्स बिजनेस ने बहुत अच्छा काम किया इस साल। ओवरऑल पूरे साल को अगर हम कंपेयर करें लास्ट ईयर के साथ तो बारह परसेंट की ग्रोथ है। लास्ट क्वार्टर नंबर्स थोड़े कम हैं क्योंकि पिछले साल कुछ गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स थे, specially linked to and there were deadlines Aadhaar PAN linkage के बारे में, जिस कारण कुछ स्पाइक था लास्ट क्वार्टर में लास्ट ईयर। सो इसलिए वो नंबर्स थोड़े डिफरेंट लगते हैं, बट ईयर ऑन ईयर काफी ग्रोथ आई है, बारह परसेंट की ग्रोथ है ओवरऑल टैक्स सर्विसेज में।
हम्म और सर अभी का बाकी अगर टैक्स को हटा भी दूं तो बाकी पेंशन सर्विसेज को लेके, आइडेंटिटी सर्विसेज को लेकर, क्योंकि market के तरफ लोगों का जो रुझान है वो बढ़ रहा है और हम देख ही रहे हैं बॉयंट markets को देखकर या फाइनेंशियल लिटरेसी को लेकर जिस तरह से चीज़ें पिकअप कर रही हैं और ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस को लेकर जैसे जैसे चीज़ें पिकअप कर रही हैं, ये नंबर्स भी इंप्रूव हो रहे हैं। सो, बाकी के नंबर्स कैसे आप रीड कर रहे हो?
सो, आपने सही कहा कि digital India is a reality. काफ़ी लोग डिजिटल तरीके से सर्विसेज कंज्यूम कर रहे हैं, उसके लिए मूल आधार उनको डिजिटल आइडेंटिटी चाहिए। तो आइडेंटिटी बिजनेस हमारा पिछले साल बासठ प्रतिशत से इम्प्रूवमेंट हुई है compare to last year. And उसमें अगर आप देखेंगे, हम एक यूनिक कंपनी है जो डिजिटल आइडेंटिटी के चारों फैसेट्स को प्रोवाइड करती है, चाहे आधार बेस्ड ई के वाई सी हो, ई ऑथेंटिकेशन हो या आधार बेस्ड ई साइन हो, और साथ में हम ऑनलाइन पैन वैलिडेशन की सर्विसेज भी देते हैं, जिससे पूरा B F S I sector हमारे फाउंडेशनल सर्विसेज पे चलता है। और फिनटेक कंपनीज जो हैं वो भी यही ए पी आईज कंज्यूम करती हैं और डिजिटल जर्नीज बिल्ड करती हैं। और इस कारण क्योंकि डिजिटल आइडेंटिटी अब ज़्यादा यूज़ होती है, ज़्यादा अकाउंट खुलते हैं डिजिटल तरीके से, digital onboarding, digital lending, loan देने की प्रक्रिया जो डिजिटल हो गई है, और काफ़ी सारी capital market transactions above a certain value require digital identity. So identity is growing very strongly. It is totally aligned with the Digital India vision. Pension services अगर आप देखेंगे उसमें भी हमारा fourteen percent year on year growth है। वहां पर क्लियरली हिंदुस्तान में हम कहेंगे कि it's a low penetration from a pension perspective. अगर हम अपने देश में देखते हैं तो प्राइवेट सेक्टर एम्प्लॉयज में सिर्फ सिक्स परसेंट पेनिट्रेशन है, जबकि कुछ डेवलपिंग देशों में आप देखिए यू एस में सेवेंटी परसेंट है, तो उसमें भी काफ़ी हेडरूम है। आज E P F O account भी अट्ठाईस हजार अट्ठाईस करोड़ है, जबकि आपके पेंशन अकाउंट कुल आठ करोड़ के आसपास हैं। सो इसमें काफ़ी हेडरूम है और अच्छी ग्रोथ दिख रही है।
सिटी सर, मेरे पास समय का अभाव है, वरना मैं आपसे और बात करता क्योंकि मेरा बहुत सारे सवाल मेरे पास और भी थे आपसे बात करने के लिए, लेकिन मेरे पास टाइम नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय हमें देने के लिए और आज हमसे बातचीत करने के लिए।
शुक्रिया,
आगे उम्मीद है आपसे और डिटेल में हम चर्चा करेंगे, लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया अभी के लिए हमारे साथ मौजूद रहने के लिए और बातचीत करने के लिए।
शुक्रिया।
प्रोटीन का स्टॉक करीब करीब फ्लैट साइड पर आज कामकाज कर रहा है, एक परसेंट के आसपास का डिक्लाइन है, लेकिन अदरवाइज कंपनी के नंबर्स में जो मैनेजमेंट कह भी रही है कि एक हाई बेस का इम्पैक्ट आप कह लीजिए, लेकिन नंबर्स के अंदर एक over a period of time अच्छा पिकअप आता हुआ दिखाई पड़ रहा है। एक ब्रेक का वक्त है, ब्रेक के बाद लौटेंगे, प्रशांत सर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे एक सस्ता ऑप्शन जानेंगे छोटे से ब्रेक के उस तरफ। आप देख रहे हैं Futures Express और markets में प्रेशर तो प्रिवेल कर रहा है, लेकिन थोड़ा थोड़ा अपटिक्स भी market साइमल्टेनियसली ले रहा है। तो आप ये मान के चलिए जो गिरावट पहले थी वो अब थोड़ी सी कम ज़रूर है, लेकिन अभी भी गिरावट के साथ ज़रूर कामकाज हो रहा है। एडवांस थोड़ा इंप्रूव हुआ है, लेकिन still market is in red. Prashant sir, सस्ता ऑप्शन क्या चुना आपने?
तो सुमित जी, बहुत ही डिफिकल्ट है ना लॉन्ग्स ना शॉर्ट, कोई डायरेक्शन एक ऑप्शन के ट्रेड के हिसाब से मोमेंटम में दिख नहीं रहे। बट एक स्टॉक जो मुझे नजर आया जहां थोड़ा बहुत रिस्क रख के हमें रिवॉर्ड बड़ा मिल सकता है वो है आरती इंडस्ट्रीज। यहाँ पे एक स्ट्रक्चरल ब्रेकडाउन नजर आ रहा है, तो इसकी जो छह सौ सत्तर छह सौ सत्तर स्ट्राइक प्राइस की जो पुट ऑप्शन है करीबन पच्चीस के आसपास ट्रेड कर रही है, इसको थोड़ा सा कूल डाउन होना चाहिए, बाईस तेईस के बीच में इसको कर दिया twenty two twenty three. Stop loss रखेंगे सोलह पे सोलह, और यहां से टारगेट होगा पैंतीस एंड चालीस का टारगेट टू।
पैंतीस और चालीस ये टारगेट टू है। आप छह सौ सत्तर की आरती इंडस्ट्रीज की पुट पे दांव लगा सकते हैं। छब्बीस रुपये सत्ताईस रुपये के आसपास कामकाज कर रही है। पैंतीस और चालीस इन टारगेट्स के लिए आप इसको अदरवाइज देख सकते हैं। तो आरती इंडस्ट्रीज के ऊपर आप बियरिश बेट यहाँ पे खेल सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया प्रशांत सर हमारे साथ मौजूद रहने के लिए, बाजार पर बातचीत करने के लिए और सभी शेयरों पर अपनी राय रणनीति हमसे शेयर करने के लिए। समय का अभाव था, वरना आपसे और बात करते आज हम, लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया। एक ब्रेक का वक्त है, ब्रेक के बाद लौटेंगे। आशीष आपके साथ मौजूद रहेंगे सास बहू सेंसेक्स लेके।